बाई लोग दो दिन में दो नए मुवी के ट्रेलर लांच हो चुके है जिसमें से पहला है सेलफी और दूसरा है तू जुटी मैं मकर इस फिल्म का तो हम इस वीडियो में इन दोनों के ट्रेलर के ओपर बात करेंगी लेकिन उने के साथ साथ कल जो मुवी रिलीज होने वाले पठ़ण। उसके बारे में एक वाइरल फैन है जिसके बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगी घूर सबसे पहले अगर हम सिलफी की बात करें दो इसमें में अक्षे कुमार के साथ साथ इमरान हश में भी नजार आने वले हैं और ये एक ऑफिशल हिंदी रिमेक है एक तमिर मुवी का जिसका नाम था ड्राइविंग लाइसन्स है इसका सियना से काफी हलका फुलखा है यानि कि इसमें एक फिल्म सुपरस्टार है और उसका टगड़ा फैन है जिसे बस उस सुपरस्टार से एक सेल्फी चाहिए अब उसे उस सेल्फी मिलती है या नहीं मिलती ही यह हमें बात मुवी देखने के बाद ही पता चलेगी लेकिन इसका ट्रेलर देखने के बाद ऐसा लागा कि शायद इन्होंने पूरी के पूरी मुवी या है पे बताई नहीं दी यानि कि मुवी के कुछ ऐसे इंपोर्टन प्रॉट्स और फिर इसके कैरेक्टर के आर्स क्यूंकि देखो ट्रेलर काफी लंब वर के साथ साहर राइवल होती है वह मैं कलरा त्रेलर के साथ साहथ देखने को मिलने वाली है लेकिन इसका ट्रेलर देखने पर हसी समय हमें इस ड्रेलर को मारी लाइक बहुती दिखाए कि मैं साल में चार मुवीज करना चाता हूँ, दो OTT के लिए भी करना चाता हूँ, 28 एड, 7 शोज और एक रियालिटी शोज भी करना चाता हूँ, अग भी मैं आपको इसकी गैरेटी नहीं दे सकता कि एक कैरेक्टर बोल रहा है या फिर वैसे तुम समझी गए होंगे, श्यार हो तुम अक्षाई कुमार के पिछले मुवीज का रेकोर्ड कुछ अच्छा नहीं है, तो देखते ही ये मुवी कैसी होगी और इसी के ही साथ-साथ, तुझ टीम में मकर नाम से भी एक ट्रेलर आया है, जिसमें हमें पहली बार श्रधा कपूर और रनवीर कपूर एक साथ दिखने लए है, खेल, इस ट्रेलर की हम बात करेंगे, लेकिन इस ट्रेलर की जो हाईलाइट थे, यान की अनभाव से इंग बसी, यार, कौर्ट फैन नहीं है, इनके पूरा इंडिया इनके पाती ये मज़ेदार होगा, खेल, अब अगर इसके ट्रेलर की बात करें, तो या एक रोम और सोनु के टीटू की स्वीटी तो अगर आपने ये मुवी देखिए तो आपको पता चला होगा कि लवरा जन ऐसी रॉमकॉम वाली मुवी बनाते हैं जिससे आज कल का यूध कनेट कर पाता है तो ये मुवी देखने में मसा तो आएगा और इस मुवी में रंदिर का प्रू करो प्रूब्स नजा रहे हैं जो वाद पर वह अपनी सेट्टिंग करने की कोशिश करते है जिसमें वह सफल भी होते हैं फिर को पता चलता है कि चीज़ इसथे चिसनी आसान दे ऑप्र और आफसान है नहीं तो यह मुवी देखने में मज़़ा तो आने वाला है लेकिन आप मुझे बताओ आप इस मुवी के लिए इंट्रेस्टेड हो या नहीं है मैं तो इस मुवी को सिर्फ बसी के लिए देखने को जाने वाला हूं लेकिन आप अगर इस मुवी को देखने वाले ह तो आपको बता दूँ कि ये मुवी बिल्कुल भी टैमिली फ्रेंडली नहीं है और खेर इसके साथ साथ पठान मुवी के लिए भी एक जबरदस प्रांट थेरी है जो कि मुझे अच्छे लगी इसलिए मैं भी उसे या पर शेयर करने का रहा हूं तो मुवी में ऐसा लगता है कि दिबिका बदुकौन शारुकान को डबल क्रॉस कर देगी क्योंकि ये सिन देखे तो ऐसा है लगता है खेर अगर आपने पठान का टीजर बारीची से देखा होगा तो आपको ये चीत सामने आई होगी कि पठान एक्जाट्ली दो बार यहां पर हो हेलिकॉप्टर लेके निकल जाता है और दूसरा है वह ये ट्रेन के अंदर खेर अगर पठान आरांग से चुट चुका है तो इस पूजिशन में कैसा है क्योंकि अगर तुमने वह मैंशन वाला सीन देखा होगा जहां पर शारुकान एक साथ मिलते हैं तब वह का ही करना पड़ेगा तो बैसिकली यह तो एक सिर्फ वाइरल फैन ते रहे हैं और हमें सबी चीज़ों के जो आप कई जाएंगे तो आपको यह तेरी के अच्छी लगी तो इसे लाइक कर देना अपने दोस्ते के साथ शेयर करना मत भूलना और हां चानल का सब्सक्राइब कर ले ना और मैं मिलता हो आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए देखते रहे हैं वाइल्ड वाइन से टीवी